डियर स्टूडेंट्स, आज की इस वीडियो में हम डिस्कस कर रहे हैं एक्सरसाइज 12.1। 12.1 का क्वेश्चन नंबर फर्स्ट हमें इवेल्युएट करना है जो हमें एक्सपोनेंट फॉर्म में नंबर गिवन है three raise to power minus two, इसको हमें सोल्व करना है। तो हम इसको स्टार्ट करते हैं इसके सोल्यूशन को। जब हम इसकी पावर को हम सोल्व करेंगे तो नेगेटिव में है, सबसे पहले तो हम इसको क्या करना पड़ेगा, पॉजिटिव। तो इससे पहले मैंने एक बेसिक की, इस चैप्टर की बेसिक की वीडियो बनाई है, आप उस वो चैनल की प्लेलिस्ट में जाके देखिए, उसके अंदर मैंने इसके लॉज बताए हैं कि एक्सपोनेंट को हमें सोल्व करने के लिए जो लॉज हैं उनको कैसे यूज करना है क्वेश्चन के अंदर। तो इसके लिए हमें रूल फॉलो करना पड़ेगा। अगर हमें गिवन हो a raise to power minus m, तो इसको हमें सोल्व करने के लिए क्या करना होता है, इसको one by a raise to power m इसकी फॉर्म में हमें क्या करना पड़ेगा, इसको राइट करना पड़ेगा। तो वही करते हैं हम, three raise to power minus two है तो इसको हम क्या राइट करेंगे, one by three raise to power two. अब ये three raise to power two है, इसका मीनिंग ये नहीं है कि हम थ्री को टू से मल्टीप्लाई कर दें, इसका मीनिंग है कि थ्री टू टाइम मल्टीप्लाई है। तो इसका आंसर क्या आएगा, वन बाय नाइन। ये इसका फर्स्ट क्वेश्चन का फर्स्ट पार्ट है। अब हम सेकंड पार्ट करते हैं इसका। सेकंड पार्ट के अंदर हमें गिवन है minus four raise to power minus two. अब पहले तो हमें जो हमने क्वेश्चन नंबर इसके फर्स्ट पार्ट में किया है वही सेम इस पार्ट के अंदर हमें करना होगा। क्या करेंगे हम, पहले तो जो नेगेटिव पावर है उसको हम क्या करेंगे, पॉजिटिव में कन्वर्ट करेंगे। इसको राइट करते हैं one by minus four raise to power two. अब ये नेगेटिव टू पावर किस में कन्वर्ट होगी, पॉजिटिव में। अब माइनस के फोर है और पावर क्या है टू। जब भी हमें कोई नंबर नेगेटिव में हो ब्रैकेट के अंदर और उसकी पावर अगर ओड हो तो रिजल्ट में क्या आएगा, उसका साइन नेगेटिव ही होगा। लेकिन अगर नेगेटिव है और उसकी पावर इवन है तो उसका जो आंसर होगा वो क्या होगा, पॉजिटिव में होगा। तो हमें ये दो इंपॉर्टेंट रिजल्ट भी इसके अंदर याद रखने हैं जब क्वेश्चन को हम क्या करेंगे, सोल्व करेंगे। तो one by minus four is to power two, अब हमें पावर इवन है तो हमें ये पता है कि आंसर आएगा पॉजिटिव में, और four is to power two means four को two time multiply, four multiply four क्या हो जाएगा, वन सिक्सटी। ये इसका आंसर है। अब नेक्स्ट है पार्ट थर्ड। पार्ट थर्ड के अंदर हमें क्या गिवन है, one by two raise to power minus five. जो मैंने वीडियो बेसिक की करवाई है उसके अंदर मैंने लो बताया आपको कि जब भी हमें फ्रैक्शन में नंबर गिवन हो और उसकी पावर क्या हो, नेगेटिव हो, माइनस वन भी हो सकता है, टू बी, थ्री बी, जैसे इसके अंदर फाइव गिवन है, तो हमें इसको कन्वर्ट कर, चेंज करने के लिए क्या करना होगा कि जो न्यूमरेटर है उसको डिनोमिनेटर में कन्वर्ट कर देंगे और डिनोमिनेटर को न्यूमरेटर में, तो बी बाई ए आ जाएगा और जो पावर नेगेटिव है वो क्या हो जाएगी, इसकी पॉजिटिव पावर हो जाएगी। तो यही कंसेप्ट हम इसके अंदर भी यूज करेंगे। वन बाई टू है तो उसको हम क्या राइट करेंगे, two by one. Two by one करेंगे तो वो टू ही रहेगा और पावर जो नेगेटिव थी अब वो किस में कन्वर्ट हो जाएगी, पॉजिटिव में। तो two raise to power five, और जब हम टू को फाइव टाइम मल्टीप्लाई कराएंगे तो हमारा आंसर क्या आएगा, थर्टी टू। ये इसका आंसर है। ये क्वेश्चन नंबर फर्स्ट था। अब हम क्वेश्चन नंबर सेकंड स्टार्ट करते हैं इसका। क्वेश्चन नंबर सेकंड की स्टेटमेंट आप स्क्रीन पे देख रहे हो, simplify and express the result in power notation with the positive exponent. हमें जो सिंप्लीफाई और एक्सप्रेस किसमें करना है, हमें पावर नोटेशन के अंदर हमें क्या करना है, इसको एक्सप्रेस करना है विद पॉजिटिव एक्सपोनेंट, और जो एक्सपोनेंट होगा वो क्या होगा, पॉजिटिव होगा। तो हम इसके क्वेश्चन, इसके पार्ट फर्स्ट को सोल्व करते हैं। अब पार्ट फर्स्ट में हमें गिवन है minus four raise to power five divide minus four raise to power eight. तो हम इसको राइट करते हैं अब minus four raise to power five divide में minus four raise to power eight. अब हमें इसके लिए रूल यूज करना होगा कि बेस सेम हो और पावर हमारी क्या हो, डिफरेंट। तो a raise to power m divide by a raise to power n. तो हम क्या राइट करेंगे, बेस वही रहेगा, एम माइनस एन जो पावर होगी उनकी हमें क्या कर देनी है, सब्ट्रैक्शन। तो वही इसके अंदर करेंगे, माइनस फोर और जो पावर फाइव माइनस में क्या आएगा यहाँ पर एट, तो इसके क्या आएगा minus four five minus eight, तो माइनस थ्री। अब जो हमने फर्स्ट क्वेश्चन के अंदर सीखा है एक्सपोनेंट को हमें किस में कन्वर्ट करना है, पॉजिटिव एक्सपोनेंट के लिए, तो क्या करेंगे इसको one by minus four raise to power three, क्योंकि हमें पावर नोटेशन में ही करना था तो हम इसको यहीं तक ही रखेंगे। क्वेश्चन का आंसर यही होगा इसका। नेक्स्ट इसका सेकंड पार्ट है क्वेश्चन नंबर सेकंड का, उसमें गिवन है one by two raise to power three और कंप्लीट की पावर है टू। तो इसको चेंज करेंगे हम कैसे, one raise to power two, two raise to power three और इस कंप्लीट की पावर कितनी, टू। हमने रूल पढ़ा है इसके अंदर a by b raise to power m, तो हम इसको क्या राइट कर सकते हैं, a raise to power m और b raise to power m, वही हम इसके अंदर यूज करेंगे। और एक नेक्स्ट आएगा इसके अंदर ए की पावर एम है और कंप्लीट की पावर एन, तो हम क्या करते हैं उन पावर की मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो अब वही यूज करेंगे हम इसके अंदर, वन की पावर टू तो मीन्स वन और two raise to power three है और कंप्लीट की power two, m into n, उसको मल्टीप्लाई जब हम करेंगे थ्री को टू से तो two raise to power six, ये इसका सेकंड पार्ट का क्या हो जाएगा, आंसर होगा। अब क्वेश्चन नंबर सेकंड का थर्ड पार्ट, थर्ड पार्ट की स्टेटमेंट है minus three raise to power four multiply five by three raise to power four. अब पहले तो हम इसको सोल्व करेंगे, minus three raise to power four है तो ब्रैकेट के अंदर जो नेगेटिव नंबर है उसकी पावर हमें क्या गिवन है, इवन गिवन है, तो जो रिजल्ट होगा इसका उसमें हमें जो साइन होगा वो क्या मिलेगा, पॉजिटिव। तो हम इसको क्या राइट कर सकते हैं, three raise to power four, minus three raise to power four को हम क्या राइट कर सकते हैं, three raise to power four, क्योंकि उसकी जो पावर है वो क्या है, इवन है। मल्टीप्लाई अब फाइव बाई थ्री, जैसे हमने लास्ट क्वेश्चन के अंदर सीखा, तो five raise to power four divide by three raise to power four. अब ये कैंसिल आउट हो जाएंगे इससे, तो हमारा जो आंसर होगा इसका वो क्या हो जाएगा, five raise to power four. ये क्वेश्चन नंबर जो इसका पार्ट थर्ड है उसका सोल्यूशन है।
अब सेकंड क्वेश्चन का पार्ट फोर, पार्ट फोर की स्टेटमेंट है minus three raise to power minus seven divide three raise to power minus ten, और मल्टीप्लाई में हमें गिवन है three raise to power minus five. पहले हम इस ब्रैकेट को ही सोल्व करेंगे। ब्रैकेट के अंदर जो हमें नंबर गिवन है वो कैसे हैं, डिवाइड की फॉर्म में है। हमें पता है कि जब भी डिवाइड की फॉर्म में हो और बेस सेम है तो हम क्या करते हैं, उनकी पावर्स को क्या कर देंगे, सब्ट्रैक्ट कर देंगे। तो वही हम इसके अंदर करते हैं, three raise to power minus seven. अब हमें इसकी पावर को सब्ट्रैक्ट करना है तो माइनस आएगा, टेन माइनस का है ही, तो ब्रैकेट लगा के माइनस के टेन, और मल्टीप्लाई में हमें क्या गिवन है, three raise to power minus के फाइव। तो नेक्स्ट स्टेप हमारा क्या होगा, three raise to power minus seven minus और माइनस ये क्या हो जाएगा प्लस टेन और multiply three raise to power minus के फाइव। तो नेक्स्ट क्या आएगा, three raise to power three multiply three raise to power minus के फाइव। अब बेस सेम है, मल्टीप्लाई के केस में हम क्या करना है, पावर को ऐड कर देंगे। तो three raise to power three minus के फाइव, तो हमें क्या मिलेगा इसके अंदर, जब फाइव में से थ्री को सब्ट्रैक्ट करेंगे थ्री माइनस टू आएगा। अब पावर हमें, क्योंकि इस क्वेश्चन के अंदर पॉजिटिव नोटेशन लेना था, तो हम क्या करेंगे इसके अंदर one by three raise to power two, ये इसका क्या हो जाएगा, फाइनल आंसर होगा फोर्थ पार्ट का क्वेश्चन नंबर सेकंड के। अब हम करते हैं इसका फिफ्थ पार्ट। और फिफ्थ पार्ट की स्टेटमेंट है two raise to power minus three multiply minus seven raise to power minus three. तो इसके अंदर हमें जो लो है वो यूज करना होगा, a raise to power m multiply b raise to power m. Base different है लेकिन पावर क्या है, सेम। तो उसको हम क्या राइट करते हैं, उनकी जो बेस होगा उनको मल्टीप्लाई कर लेंगे और जो पावर होगी वो सेम रहेगी। तो यही हम इसके अंदर यूज करेंगे, two raise to power minus three और minus seven raise to power minus three. अब इसमें पावर सेम है और ये क्या है, बेस क्या है, डिफरेंट, तो हम इनको मल्टीप्लाई करनी है, तो हम क्या राइट करें इसको, two multiply minus seven raise to power minus के थ्री। जब टू को माइनस सेवन से मल्टीप्लाई करेंगे तो आंसर क्या आएगा, माइनस के fourteen raise to power minus three. अब जो पावर नेगेटिव में है इसको हमें किसमें कन्वर्ट करना होगा, पॉजिटिव में। तो one by minus fourteen raise to power three, ये इस क्वेश्चन का क्या होगा, आंसर होगा।